ये focallure के 12 कलर आई शेडो पैलेट है वंडर के नाम से। इसमें purple and blue hues जो हैं वो मौजूद हैं। इसको पैकेजिंग इसकी बाहर से देखने में इस किस्म की है। सो, पैक में से निकलने के बाद पैलेट हमारे पास कुछ इस किस्म की है। ऊपर हमारे पास इसके मिरर है सिक्योर्ड बाय प्लास्टिक कवरिंग और कलर्स इसमें हमारे पास जो है वो इन टोटल ट्वेल्व होंगे। और इन कलर्स को उन्होंने नाम नहीं दिए हुए। We are going to swatch them from top to bottom left to right so सबसे पहले इसको देखते हैं। कुछ इसमें हमारे पास डेफिनेटली जैसे कि आजकल चल रहे होते हैं, हमारे पास कुछ इसमें मैट हैं और कुछ हमारे पास शिमर हैं। So first one is a white shimmer shade ये हमारे पास आ जाता है जी पहले नंबर पे। फिर ये भी हमारे पास शिमर शेड है। ये थोड़ा सा गोल्डन से शेड या कह सकते हैं गोल्डन ब्राउन सी की तरह चला जाता है। इसके अंदर थोड़ा सा कॉपर सा हाँ जी कॉपर में चला जाता है। और ये जो है वो इसके अंदर थोड़ा सा रेडिश पिंक शेड मिक्स हो गया है। So this this is the first row second row में हमारे पास जो है वो एक ही बड़ा ही बुझा बुझा सा शेड है ये वाला। फिर उसके अलावा एक और बुझा बुझा सा पीच शेड है, जिसको बिल्ड करना थोड़ा मुश्किल है। नॉर्मली आप नोट करेंगे कि जो डिफरेंट पैलेट्स होती हैं, उसमें जो शिमर शेड्स होते हैं, उनमें पिगमेंटेशन और जो टेक्सचर होता है वो निस्बतन ज़्यादा बेहतर रहता है। जो हमारे पास मैट शेड्स होते हैं, वो सच में वो उसको कहते हैं ना अग्नि परीक्षा होते हैं किसी पैलेट की, कि जिसके अंदर मैट शेड्स का पिगमेंट और उसमें फ्लो स्मूथ हो, ब्लेंडिंग अच्छी हो। So this is a very pretty colour, this is a very pretty colour. ये हमारे पास शिमर शेड में है और टी पिंक सा शेड है। और ये हमारे पास है जी purple कलर। ये purple कलर अच्छा है, ये purple कलर प्यारा है। फिर इसके बाद हमारे पास लास्ट रो आ जाती है, starting from this shimmer shade. बाकी के तीनों शेड्स इस रो के अंदर हमारे पास मैट है। सो ये हमारे पास फ़िरोज़ी सा रंग आ गया है जो कि शिमर शेड में है। ये हमारे पास मैट डस्टी ऑरेंज सा शेड आ गया and this one is matte maroon. So matte maroon is fine blending के हिसाब से, पिगमेंट के हिसाब से। और लास्ट में हमारे पास जो है वो डार्क, इसको क्या कहेंगे, बरगंडी टाइप सा कलर है जिसमें हाँ जी बरगंडी कहते हैं इसको। हम्म।
सो, ये है जी हमारे पास ये वाली पैलेट। इसके अंदर इसको बाहर से देखने के बाद बंदे के ज़हन में आता है कि कम अज़ कम इसमें इस किस्म का कलर या इस किस्म का कलर ज़रूर होगा, लेकिन उसमें सिर्फ एक ये पर्पल कलर है, बाकी बहरहाल आपके सामने ही है। Other than, other than these two shades बाकी ठीक है पिगमेंट के हिसाब से भी, वैसे भी ओवरऑल इट्स ओके पैलेट, क्योंकि मैं uh, इस लिहाज से थोड़ा सा मैं डिसीव्ड फील कर रही हूँ क्योंकि इसमें उन्होंने पर्टिकुलरली लिखा हुआ है purple and blue, तो इसमें मैं सोच रही थी कि एक से ज़्यादा purple के शेड्स होंगे और एक से ज़्यादा ब्लू के शेड्स होंगे, but that's not the case. Overall अगर देखें तो ये टू मच ब्राइट है और ये दोनों बहुत ही डस्टी और फीके फीके से हैं। उसके बाद इसके इन तीनों के अलावा जो बाकी शेड्स हैं वो खूबसूरत हैं। This is a very pretty colour, this is also good, this is also good and this one is very pretty. ये purple का एक अच्छा शेड है जिसको आप आई शेडो टॉपर के तौर पर यूज़ करेंगे तो वो uh, काफ़ी खूबसूरत दिख सकता है। And these are moderately good shades pigment के हिसाब से, ब्लेंडिंग के हिसाब से, बट ज़्यादा purple और ज़्यादा ब्लू दिख नहीं रहे मुझे इसमें। बाकी ठीक, ओके ओके पैलेट है।